आज की मैं एक ऐसी कहानी आपके सामने लेकर आई हूँ जिसमें एक बेटा अपनी माँ को करीब सौ बार एक धारदार हथियार से गोदता है और जब तक गोदता रहता है, जब तक उसके प्राण नहीं निकल जाते। उस बच्चे की, उस लड़के की उम्र थी करीबन 21 साल। अगर आपको इस घटना को पूरा जानना है तो बने रहिए वीडियो में हमारे साथ लास्ट तक। राम राम, नमस्कार। मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने ब्रिटेन की सच्ची घटना। यहाँ पर एक दंपति था जिनका एक बेटा था। वो लोग आपस में डिवोर्स ले लेते हैं। नहीं बन रही थी उसमें तो वो डिवोर्स ले सकते हैं। सभी जगह इन सभी को अपनी आज़ादी होती है कि लोग अपनी मर्ज़ी से डिवोर्स ले सकें। वैसे ही ये लोग भी डिवोर्स लेते हैं। जब बच्चे की कस्टडी की बात आती है तो वो लड़का माँ के हिस्से आ जाता है। अब वो माँ बेटे अलग से अपने घर में रहने लगते हैं और रहते रहते बहुत अच्छे से उनका समय बीतता है। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात बता दें, इस लड़के को एक बीमारी थी जिसके लिए डॉक्टर ने बोला था कि इसको आप ट्रीटमेंट दिलवाइए, नहीं तो ये कभी भी किसी का खून कर सकता है। लेकिन पति पत्नी इस बात को गौर नहीं करते हैं और बच्चे को उस बीमारी से जूझने के लिए छोड़ देते हैं। वो लड़का बिल्कुल शांत रहने लगता है, वो महिला अपने काम में उलझी रहती है, फ्रेंड्स के साथ जाना हो या कुछ भी करना हो वो अपने काम में बिज़ी रहती थी। लेकिन एक दिन ऐसा होता है जब उसके दोस्त आते हैं और जब दोस्त आते तो वो बहुत ही खुश हो जाया करता था। वो खुश होता तो महिला को लगता कि दोस्तों के साथ बहुत खुश है और ये सिलसिला अब चल ही रहा था। अब उस लड़के की उम्र 20 साल हो चुकी थी। फिर एक दिन वो महिला अपने बेटे को अपने उसके दोस्त के साथ कुछ ऐसे हालात में देखती है कि वो घबरा जाती है। उसका बेटा अपने दोस्त के साथ कुकर्म करा रहा था और उस चीज़ को देखकर वो घबरा जाती है और वो इतनी परेशान हो जाती है कि मेरा बेटा कहीं गे तो नहीं। अब इस परेशानी को लेकर वो महिला अपने बेटे के बारे में बहुत चिंतित रहती है और वो रेड लाइट एरिया में अपने बेटे को लेकर पहुँच जाती है। जब रेड लाइट एरिया में पहुँचती है तब भी उसका बेटा शांत रहता है, वो किसी से भी कुछ नहीं कहता है और चुप रहता है। वो रात को काफ़ी समय तक अपने बेटे को लेकर वहाँ घूमती रही, लेकिन उसके बेटे का किसी के भी साथ कोई अट्रैक्शन नहीं होता है। अब वो वापस आ जाती है, लेकिन उसे अभी भी ये चिंता सताई जा रही थी। फिर वो एक दिन वहीं पर रेड लाइट एरिया में फिर से जाती है और एक वेश्या से बात करती है और उसको अपने घर बुलाती है। घर बुलाने के बाद अपने बेटे के पास भेजती है, लेकिन उसका बेटा वही शांत और चुप रहता था, ऐसी कोई हरकत वो नहीं करता था। उसको भी वापस भेज दिया जाता है। फिर एक दिन वो महिला खुद से कुछ किसी ऐसी महिला की तलाश में होती है जो बहुत ही सुंदर हो, देखते ही कोई भी उस पर मोहित हो जाए। तब करीबन कई महीनों में उसकी ये तलाश खत्म होती है और उससे वो बात करती है। रेड लाइट एरिया की ही वो महिला होती है, उससे कहती है कि तुमको एक नौकरानी की तरह मेरा घर रहना होगा और मेरे घर के कुछ काम-काज में हाथ बटाना होगा और तुम्हें कुछ ऐसे कपड़े पहनने होंगे जिससे मेरे बेटे का मुझे पता चल पाए। वो महिला भी आती है और करीबन दो महीने तक वो उनके घर काम करती है, लेकिन वो लड़का अभी भी अपना चुपचाप रहता था और ऐसी कोई भी हरकत नहीं करता है। आखिरकार उस महिला को भी वहाँ से जाना पड़ता है। सिलसिला यूँ ही चल रहा था, माँ के दिमाग में टेंशन पल रही थी। अब एक दिन वो माँ एक ऐसा कदम उठाती है कि जिसको सुनकर भी रूह कांप जाए और एक जो हमारा भारतीय संस्कृति के हमारे रिश्ते होते हैं, इनके बिल्कुल ही खिलाफ था। भारतीय संस्कृति ही नहीं, संसार में ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ पर माँ बेटे का रिश्ता कुछ अलग हो। माँ बेटे का रिश्ता तो माँ बेटे का होता है, लेकिन यहाँ पर वो महिला अपने बेटे के पास बिना कपड़ों के सो जाती है। फिर उसका बेटा उसके साथ कुछ गलत जब करना चाहता है, तभी वो उसको रोकती है, लेकिन वो लड़का सीधा उठकर रसोई में जाता है और रसोई से एक तेज धारदार हथियार लाकर अपनी माँ पर धनाधन वार कर देता है और करीबन सौ से भी ज़्यादा बार अपनी माँ के शरीर पर वो वार करता है। माँ बिना कपड़ों के ही वहीं पर लहूलुहान होकर गिर जाती है और वो भी वहीं पर बैठ जाता है। दूसरा दिन होता है, उस महिला को अपनी दोस्तों के साथ कहीं जाना था। उसकी महिला फ्रेंड जब वहाँ पर आती है तो उस मंजर को देखते ही उसकी चीख निकल जाती है और वो सीधा पुलिस में कॉल करती है। पुलिस स्टेशन कॉल किया जाता है, पुलिस मौके पर आती है। आते ही उस महिला की डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाता है और उस लड़के को पुलिस स्टेशन में डाल दिया जाता है। अब उस लड़के को करीबन आठ साल की सज़ा होती है, लेकिन जब सज़ा के बाद वो घर वहाँ से बाहर आता है, तब भी उसका गे का अपना जो एक उसका प्रभाव था, जैसा उसका रहने का तरीका था, वही सिलसिला चलता रहता है। लेकिन यहाँ पर आप क्या कहना चाहेंगे उस महिला के बारे में? उस महिला ने क्या सही किया जो उसने अपने सारे रिश्ते भुलाकर सिर्फ़ एक बीमारी को ठीक करने के लिए इस घटना को अंजाम दिया और उस बेटे ने जिसने धनाधन चाकुओं के वार से अपनी माँ की ही जान ले ली। आप क्या कहना चाहेंगे ऐसे माँ बेटे के बारे में और ऐसे दंपति के बारे में? जब उनका बच्चा किसी बीमारी से जूझ रहा था तो उस समय उनको अलग नहीं होना चाहिए था, बल्कि अपने बच्चे का इलाज कराना चाहिए था, क्योंकि जब डॉक्टर्स कुछ बात कहते हैं तो ये हर माता पिता का फ़र्ज़ होता है कि अपने बच्चों को सेफ़ रखें, क्योंकि उनको हम ही इस धरती पर लेकर आते हैं और ये हमारा पूरा कर्तव्य होता है कि हम उनकी हर तरीके से उनको सक्षम बनाने में हमारी हर तरीके से एक कोशिश जारी रहती है। तो आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और ऐसा किसी के साथ ना हो, अगर किसी को कोई बीमारी है तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लिया जाए और ऐसे प्रयोग घर पर ना किए जाएँ। इसीलिए हम इन वीडियोस को लेकर आते हैं। अगर आपको कहानी हमारी ठीक लगी हो और समाज में कोई एक मैसेज देने वाली हो तो इसको ज़रूर शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे हम ऐसी सच्ची घटनाएँ आपके सामने ला सकें। बहुत जल्द फिर आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। देखते रहिए तब तक हमारी क्राइम रिपोर्ट। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।